हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है रवि और आप सभी का मैं स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Ravi study I Q G K पर। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए geography के टॉप 500 क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आया हूं। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाला है। फ्रेंड्स, ये आप सभी के लिए मैराथन वीडियो रहने वाला है। अगर आप ये पूरा वीडियो देख लेते हो, geography का एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं बचेगा जो आपके एग्जाम में आ जाए और इस वीडियो में ना हो। आपके रवि सर ने बेस्ट कंटेंट रखा है इस वीडियो में। तो चलिए शुरू कर लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, माजुली द्वीप किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा असम के ब्रह्मपुत्र नदी पर स्थित है माजुली द्वीप। और फ्रेंड्स, आप सभी को पता है कि जो माजुली द्वीप है ये विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है, ये भी आपने ध्यान रखना है। और भारत के किस राज्य में है? असम राज्य में। और ब्रह्मपुत्र नदी जो है ये माजुली द्वीप बनाती है। अगला क्वेश्चन है, सबसे ज़्यादा कार्बन किस कोयले में पाया जाता है? सही आंसर होगा एंथ्रासाइट कोयला। एंथ्रासाइट कोयला जो होता है फ्रेंड, इसमें जो कार्बन की मात्रा होती है ना सबसे ज़्यादा होती है, मतलब 90% से ज़्यादा कार्बन होता है इस कोयले में। नेक्स्ट है हमारा, ब्लू माउंटेन के नाम से किस पहाड़ी को जाना जाता है? सही आंसर क्या होगा? नीलगिरी पहाड़ी। नीलगिरी पहाड़ी जो है फ्रेंड, इसे ब्लू माउंटेन के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, सबसे लंबी तटरेखा किस राज्य की है? सही आंसर क्या होगा? गुजरात राज्य की। भारत का जो फ्रेंड्स गुजरात राज्य है, जिसकी राजधानी है गांधीनगर, इसकी जो समुद्र तट की रेखा है ना फ्रेंड्स, सबसे लंबी है। अगला क्वेश्चन, भारत में सबसे बड़ा सोने का उत्पादक राज्य कौन सा है? फ्रेंड्स, क्वेश्चन में बोला गया है कि भारत का वह कौन सा राज्य है जो कि गोल्ड की प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा करता है? तो आपका आंसर क्या होगा? कर्नाटक। और कर्नाटक की राजधानी क्या है? बेंगलुरु। और बेंगलुरु में ही क्या है? इसरो का मुख्यालय। और जिसके वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? एस सोमनाथ। अगला क्वेश्चन, कोरोमंडल तट किस राज्य में स्थित है? सही आंसर होगा तमिलनाडु। तमिलनाडु का जो फ्रेंड तटीय वाला भाग होता है उसको कोरोमंडल तट कहते हैं। विश्व का सर्वाधिक शीत मरुस्थल कौन सा है? सही आंसर होगा अंटार्कटिका। राष्ट्रीय जलमार्ग दो किस नदी से गुजरता है? आंसर होगा ब्रह्मपुत्र नदी से गुजरता है राष्ट्रीय जलमार्ग टू। अगला क्वेश्चन, एग्जाम में कई बार रिपीट हुआ है ये, सरदार सरोवर बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा नर्मदा नदी पर स्थित है सरदार सरोवर बांध। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, द्वितीय पंचवर्षीय योजना कब से कब तक चली? 1956 से 1961 में किस इस्पात संयंत्र को जर्मनी के सहयोग से स्थापित किया गया था? आंसर होगा राउरकेला स्टील प्लांट। लंदन किस नदी के किनारे स्थित है? आंसर होगा टेम्स नदी के किनारे स्थित है लंदन शहर।
नीलगिरी पर्वत पर किस जनजाति का निवास स्थान है? आंसर होगा टोडा जनजाति का निवास स्थान है नीलगिरी पर्वत पर। राउरकेला, दुर्गापुरा, दुर्गापुर और भिलाई किसका प्लांट है? आंसर होगा लोह इस्पात का प्लांट है राउरकेला, दुर्गापुर और भिलाई, ये आपने ध्यान रखना है। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में साक्षरता दर किस राज्य की सर्वाधिक है? आंसर होगा केरल की। कितना है? तिरानवे दशमलव नौ एक प्रतिशत। कौन सा रेलवे अरब सागर के समांतर चलता है? आंसर होगा कोंकण रेलवे। कोंकण रेलवे जो है फ्रेंड्स ये अरब सागर, अरब सागर के समांतर चलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार रिपीट हुआ है। नीलगिरी पर्वत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? सही आंसर होगा डोडा बेटा। डोडा बेटा जो है ये नीलगिरी पर्वत की सबसे ऊंची चोटी का नाम है। कोलेरू झील कहाँ स्थित है? सही आंसर क्या होगा? आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश में स्थित है कोलेरू झील। और फ्रेंड्स ये जो भारत का जो आंध्र प्रदेश राज्य है ना, इसकी अब नई राजधानी हो गई है, वो है विशाखापट्टनम। यूएसए और रूस को कौन सी जल संधि जोड़ती है? सही आंसर होगा बेरिंग जल संधि जो है ये रूस, यूएसए, यूएसए और रूस को जोड़ती है। काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है। एक डिग्री अक्षांश द्वारा कितना किलोमीटर निरूपित होता है? सही आंसर होगा 111 किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूर्वोत्तर की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? सही आंसर होगा मणिपुर का जो लोकटक झील है ना, ये पूर्वोत्तर की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। अगला क्वेश्चन है हमारा, समुद्र में समान गहराइयों को मिल गहराइयों को मिल, मिलाने वाली काल्पनिक रेखा का को क्या कहते हैं? सही आंसर होगा आइसोबाथ। आइसोबाथ जो है ये समुद्र में समान गहराइयों को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिग बैंग सिद्धांत किससे संबंधित है? आंसर होगा ब्रह्मांड की रचना। ब्रह्मांड की रचना से संबंधित है बिग बैंग सिद्धांत। अगला क्वेश्चन, ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल कहाँ स्थित है? सही आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया में स्थित है ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल। अगला क्वेश्चन, नागरहोल राष्ट्रीय पार्क या बोल सकते हो नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? सही आंसर होगा भारत के कर्नाटक राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस ग्रह को लाल तारा की संज्ञा दी जाती है? सही आंसर क्या होगा? मंगल को। मंगल को फ्रेंड्स इंग्लिश में हम क्या बोलते हैं? मार्स प्लेनेट, ठीक है। और आप सभी को पता है कि जो हमारा सौर मंडल है यानी कि जो हमारा सोलर सिस्टम है उसमें कितने ग्रह हैं? उसमें है आठ ग्रह हैं। ये आपने याद रखना है। सबसे सूर्य के सबसे नज़दीक कौन सा है? बुध है, ठीक है।
नेक्स्ट है, कौन सा शहर हडसन नदी के किनारे स्थित है? आंसर होगा न्यूयॉर्क। न्यूयॉर्क जो कि यूएसए का एक शहर है, ये हडसन नदी के किनारे स्थित है। एग्जाम का मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है। धुआंधार जलप्रपात किस नदी पर निर्मित है? आंसर होगा नर्मदा नदी पर स्थित है धुआंधार जलप्रपात। भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील किस राज्य में स्थित है? सही आंसर होगा ओडिशा राज्य में। और आपको इस झील का नाम भी पता होना चाहिए, इस झील का नाम है चिल्का झील। फ्रेंड्स, आपको ना क्वेश्चन का लेवल देख के पता लग रहा होना कि सभी क्वेश्चन जो हैं एग्जाम ओरिएंटेड हैं। यही क्वेश्चन है जो हर साल हर एग्जाम में बार बार घूम घूम के आते हैं। तो फ्रेंड्स, आप यकीन मानिए, एग्जाम से पहले अगर आप ये पूरा क्वेश्चन देख लेते हो ना geography के, तो आपका geography एक हिसाब से पूरा तैयार हो जाएगा और एग्जाम से पहले आपकी क्विक रिवीजन होने वाली है इस वीडियो में, इस वीडियो से, ठीक है। और आपको बताना चाहता हूँ कि आपके Ravi Sir की जो geography की eBOOK है वो भी लॉन्च हो चुकी है, वो आपको मैं आगे बता दूंगा डिटेल में कहाँ से आप इस eBOOK को बाय कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, लोकटक झील किस राज्य में स्थित है? आंसर होगा भारत के मणिपुर राज्य में स्थित है लोकटक झील। अगला क्वेश्चन, ग्रीनलैंड की खोज किसने की थी? आंसर होगा रॉबर्ट पियरी ने ग्रीनलैंड की खोज करी थी। उत्तरी अमेरिका में स्थित माउंट माउंट मैकिले किस पर्वत की चोटी है? आंसर होगा रॉकीज पर्वत की। राजाजी राष्ट्रीय पार्क किस राज्य में स्थित है? आंसर होगा भारत के उत्तराखंड राज्य में स्थित है राजाजी नेशनल पार्क। हीराकुंड बांध का निर्माण किस नदी पर किया गया था? सही आंसर होगा महानदी नदी पर किया गया है हीराकुंड बांध। अगला क्वेश्चन, एंडीज पर्वतमाला जो कि दक्षिण अमेरिका में स्थित है, एंडीज पर्वतमाला की सर्वोच्च पर्वत चोटी का क्या नाम है? आंसर होगा एकांगुआ। एकांगुआ चोटी जो है ये एंडीज पर्वतमाला की सर्वोच्च पर्वत चोटी है और कहाँ पर है? अर्जेंटीना देश में। नेक्स्ट है हमारा, 1981 में स्थापित भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय कहाँ स्थित है? आंसर होगा देहरादून उत्तराखंड में 1981 में स्थित भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय है। भारत की सबसे बड़ी नहर परियोजना कौन सी है? आंसर होगा इंदिरा गांधी नहर परियोजना और इसे राजस्थान नहर परियोजना के नाम से भी जाना जाता था। अलमाटी बांध किस नदी पर है? आंसर होगा कृष्णा नदी पर स्थित है अलमाटी बांध। अगला क्वेश्चन, किस देश के घास के मैदान पंपास कहलाते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। आंसर होगा अर्जेंटीना के। भारत का क्षेत्रफल विश्व के क्षेत्रफल के कितने प्रतिशत है? आंसर होगा 2.42% है भारत का क्षेत्रफल विश्व के क्षेत्रफल के। भारत का सबसे पूर्वी बिंदु क्या है? आंसर होगा कीबिथु। कीबिथु जो है ये भारत का सबसे पूर्वी बिंदु है और कहाँ पर है? अरुणाचल प्रदेश में।
नेक्स्ट है हमारा, कौन सी पर्वतमाला सह्याद्री के नाम से जानी जाती है? आंसर होगा पश्चिमी घाट जो है इसे सह्याद्री के नाम से भी जाना जाता है। दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? सही आंसर हो गया होगा अनैमुद्दी। कितनी ऊंचाई है इसकी? छब्बीस सौ छियानवे मीटर। किस राज्य को पहले नेफा के नाम से जाना जाता था? आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश को पहले नेफा के नाम से जाना जाता था। विजयनगर साम्राज्य की राजधानी हम्पी किस नदी के तट पर स्थित है? आंसर होगा तुंगभद्रा नदी के तट पर स्थित है विजयनगर साम्राज्य की राजधानी हम्पी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्राजील स्थित अमेज़न बेसिन के वन क्या कहलाते हैं? आंसर होगा सेल्वास। नेक्स्ट है हमारा, किस भूगोलवेत्ता को मानव भूगोल का जन्मदाता कहा जाता है? आंसर होगा फ्रेडरिक रेटजेल। सरदार सरोवर बांध किस नदी पर बनाया जा रहा है? आंसर होगा बनाया गया है, आंसर है नर्मदा नदी पर। पृथ्वी के निकटतम दूरी पर कौन सा ग्रह है? आंसर होगा शुक्र ग्रह जो है ये पृथ्वी के निकट है। ठीक है, देखो फ्रेंड्स, जो हमारा पृथ्वी है ना, यानी जैसे कि हम इंग्लिश में बोलते हैं अर्थ, ठीक है, आपको बताना चाहता हूँ जैसे यहाँ पे सन है, ठीक है, और आप सभी को पता है कि सन के चारों तरफ आठ प्लेनेट जो हैं वो रिवॉल्व करते हैं। सबसे पहले कौन होता है? मरकरी होता है, फिर होता है वीनस, फिर अर्थ आता है, फिर आता है मार्स। ठीक है, और देखो यहाँ पे क्या है, वीनस है और यहाँ पे है मार्स। तो पूछा गया कि बताओ ये जो वीनस है यानी कि जो शुक्र ग्रह है और ये जो मंगल ग्रह है, इसके बीच में इन दोनों के मतलब अर्थ के सबसे पास कौन सा है? तो आपका आंसर क्या होगा? वीनस यानी कि शुक्र। अगला क्वेश्चन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा भू आवेष्टित यानी कि लैंडलॉक्ड देश कौन सा है? आंसर होगा कजाकिस्तान जो है ये क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा भू आवेष्टित देश है। किशन गंगा किस नदी की सहायक नदी है? आंसर होगा झेलम नदी की। भारत और पाकिस्तान के बीच सीमा निर्धारित की गई थी, आंसर होगा रेडक्लिफ रेखा द्वारा। नेक्स्ट है, शिमला से तिब्बत को कौन सा दर्रा जोड़ता है? आंसर होगा शिपकिला दर्रा जो है ये शिमला से तिब्बत को जोड़ने वाला दर्रा का नाम है। और दर्रे को फ्रेंड्स हम इंग्लिश में बोलते हैं पाउस, पासिस, माउंटेन पासिस बोलते हैं। आप सभी को पता है कि जो पहाड़ों के बीच में ना जो नेचुरल रास्ते होते हैं, मतलब जो प्राकृतिक रास्ते होते हैं ना, उन्हीं को हम दर्रा बोलते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, हिमालय की उत्पत्ति के संबंध में कौन सा सिद्धांत है? आंसर होगा प्लेट प्लेट टेक्टोनिक्स और हिंदी में बोलेंगे प्लेट विवर्तनिकी। भारत का सबसे बड़ा हिमनद यानी कि ग्लेशियर कौन सा है? आंसर होगा सियाचिन ग्लेशियर जो है ये भारत का सबसे बड़ा हिमनद है।
थारू लोगों, और फ्रेंड्स ये जो सियाचिन ग्लेशियर है कहाँ पर है? भारत के केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख में। थारू लोगों का निवास कहाँ पर है? आंसर होगा उत्तराखंड। उत्तराखंड में है थारू लोगों का निवास। थारू एक तरह की जनजाति है फ्रेंड्स, ठीक है। उत्तराखंड जो है फ्रेंड्स की दो राजधानियां हैं, एक क्या है देहरादून, दूसरा है गैरसैंण। केंद्रीय खनन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? आंसर है झारखंड के धनबाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, तुजू दर्रा भारत को किस देश से जोड़ता है? आंसर होगा म्यांमार से। नासिक और मुंबई को कौन सा दर्रा जोड़ता है? आंसर होगा थालघाट दर्रा जो है ये नासिक और मुंबई को जोड़ता है। कोडरमा किस खनिज का खनन क्षेत्र है? आंसर होगा अरबक का। बारालाचा दर्रा किस राज्य में स्थित है? आंसर होगा भारत के हिमाचल प्रदेश में स्थित है बारालाचा ला दर्रा। श्रीनगर में श्रीनगर से गिलगित को कौन सा दर्रा जोड़ता है? आंसर होगा बुर्जिल दर्रा। देवप्रयाग की नदियों के संगम पर स्थित है। आंसर होगा भागीरथी तथा अलकनंदा नदी के संगम पर स्थित है देवप्रयाग। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है ना, वीडियो की क्वालिटी पसंद आ रही है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना और कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है और आपको अगला वीडियो किस टॉपिक के ऊपर पढ़ना है वो भी आप मुझे कॉमेंट बॉक्स में मैंशन कर देना, मैं आपके लिए वो वीडियो ज़रूर लेकर आऊँगा। क्विक सिल्वर के नाम से, क्विक सिल्वर के उपनाम से किस धातु को जाना जाता है? सही आंसर होगा पारा, जिसे कि हम मर्क्यूरी भी बोलते हैं। देखो फ्रेंड्स ये जो क्विक सिल्वर होता है ना, इसमें एक वर्ड आया है सिल्वर, जिसे कि हम चांदी बोलते हैं। तो एग्जाम में ना ऑप्शन में दिया होता है कि क्विक सिल्वर में क्या पाया जाता है, तो आपका उसमें ऑप्शन में सिल्वर यानी कि चांदी भी दिया होगा, तो आपको पता होना चाहिए क्विक सिल्वर में जो चांदी नहीं होता, बस क्विक सिल्वर इसका नाम है और ये क्या है, मरकरी है। भारत के गेहूँ, भारत में गेहूँ के उत्पादन में प्रथम स्थान किस राज्य का है? आंसर होगा उत्तर प्रदेश राज्य का। अगला क्वेश्चन है हमारा, महाबलेश्वर किस राज्य किस राज्य में स्थित है? आंसर होगा भारत के महाराष्ट्र में महाबलेश्वर स्थित है। नेक्स्ट है हमारा, मन्नार की खाड़ी किन किन देशों को अलग करती है? आंसर होगा भारत तथा श्रीलंका को अलग करती है मन्नार की खाड़ी। वायुमंडल का कौन सा मंडल रेडियो तरंगों को परावर्तित करता है? आंसर क्या होगा? आयन मंडल यानी कि आयनोस्फीयर। नीली क्रांति का संबंध किस उद्योग से है? आंसर होगा मत्स्य उद्योग से संबंधित है नीली क्रांति। राष्ट्रीय रसदार फल अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? आंसर होगा नागपुर में। दुग्ध उत्पादन में श्वेत क्रांति लाने का श्रेय किसे दिया जाता है? आंसर होगा डॉक्टर वर्गीस कुरियन। नेक्स्ट है हमारा, ज्वालामुखी उद्गार ज्वालामुखी उद्गार से बनी झील कौन सी है? लोनार झील। काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है। अगला क्वेश्चन, लावा के प्रवाह से किस मिट्टी का निर्माण होता है? आंसर होगा काली मिट्टी का।
महासागरों का निर्माण किस चट्टान से हुआ है? आंसर होगा बेसाल्टिक चट्टान। भारत का सबसे बड़ा सोयाबीन उत्पादक राज्य कौन सा है? आंसर होगा मध्य प्रदेश राज्य जो है ये भारत का सबसे बड़ा सोयाबीन उत्पादक राज्य है। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा का निर्धारण किस वर्ष किया गया था? आंसर होगा अठारह सौ चौरासी ईस्वी में अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा का निर्धारण किया गया था। नेक्स्ट है हमारा, पाकिस्तान के समुद्र तट का भौगोलिक नाम क्या है? आंसर होगा मकरान तट। मकरान तट जो है पाकिस्तान के समुद्र तट का भौगोलिक नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मूक घाटी परियोजना को किस राज्य में स्थापित किया गया है? आंसर होगा मूक घाटी परियोजना को केरल में स्थापित किया गया है। नर्मदा नदी का उद्गम स्थल क्या है? आंसर होगा अमरकंटक जो है ये नर्मदा नदी का उद्गम स्थल है। आकाश में सबसे अधिक चमक चमकदार तारा कौन सा है? आंसर क्या होगा? सीरियस। एशिया का मृत सागर किस प्रकार की घाटी का उदाहरण है? आंसर होगा रिफ्ट घाटी का। तालाबों द्वारा सर्वाधिक सिंचाई कहाँ की जाती है? तमिलनाडु में। सलेम इस्पात संयंत्र कहाँ पर स्थित है? सलेम तमिलनाडु में। यह आपने याद रखना है। अगला क्वेश्चन है हमारा, यूरोप का रोगी किस देश को कहा जाता है? आंसर होगा तुर्की देश को, जिसका नया नाम, तुर्की देश का नया नाम क्या हो गया? तुर्की है। तो तुर्की देश को यूरोप का रोगी कहा जाता है। भारत की सबसे महत्वपूर्ण यूरेनियम खान कहाँ पर है? जादूगोड़ा, झारखंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रेल का राष्ट्रीयकरण कब हुआ? आंसर होगा उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में भारतीय रेल का राष्ट्रीयकरण किया गया था। सतपुड़ा और विंध्याचल पर्वत श्रेणियों के बीच में होकर कौन सी नदी बहती है? आंसर होगा नर्मदा नदी। डॉल्फिन नोज चट्टान के पीछे कौन सा बंदरगाह स्थित है? आंसर होगा विशाखापट्टनम। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। और मैंने जो आपको बंदरगाह की वीडियो दी थी ना, ठीक है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी, वीडियो आप ज़रूर देखना। उसमें मैंने आपको बताया था कि ये क्वेश्चन एग्जाम में ना बार बार पूछा जाता है। तो आप ये देख सकते हो कि प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, एसएससी में ये क्वेश्चन चार से पाँच बार रिपीट हुआ है। तो ये डॉल्फिन नोज चट्टान के पीछे कौन सा बंदरगाह स्थित है? विशाखापट्टनम। डबल स्टार मार्क कर लेना आप एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन करवाने से पहले फ्रेंड्स आप सभी के लिए गुड न्यूज़ है कि आपके रवि सर की जो पेड पीडीएफ की वेबसाइट है, जहां पे आपको हर सब्जेक्ट की ई बुक्स मिल जाती हैं आपके रवि सर की, वो वेबसाइट लॉन्च हो चुकी है। वेबसाइट है W W W dot Ravi books P D F dot com. Google पे जाके फ्रेंड्स आप ये सर्च करिए, आपको वेबसाइट मिल जाती है। यहाँ पे आप Current Affairs की P D F, Polity, History, Geography, हर सब्जेक्ट की पीडीएफ को बाय कर सकते हो। हर एग्ज़ाम के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है फ्रेंड्स हमारी ई बुक्स। मतलब कम टाइम में आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर सकते हो। और इसके साथ आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आपको टेस्ट लगाना है इस टॉपिक का तो आप हमारा मोबाइल एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लीजिए। मोबाइल एप्लीकेशन है Ravi study I Q G के नाम से, आपको गूगल प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। ठीक है, इंस्टॉल करिए और आप हर टॉपिक का टेस्ट लगा सकते हो।
तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। नेक्स्ट है हमारा, हिमाचल प्रदेश में चिनाब नदी किस नाम से जानी जाती है? सही आंसर क्या होगा? चंद्रभागा के नाम से जानी जाती है हिमाचल प्रदेश में चिनाब नदी। उत्तर रेलवे का मुख्यालय कहाँ स्थित है? नई दिल्ली में स्थित है उत्तर रेलवे का मुख्यालय। फूलों की घाटी कहाँ स्थित है? भारत के उत्तराखंड राज्य में फूलों की घाटी स्थित है। गुजरात स्थित कांडला किस प्रकार का बंदरगाह है? ज्वारीय बंदरगाह है गुजरात में स्थित कांडला बंदरगाह। डबल स्टार मार्क करना इसको भी। पेडोलॉजी के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है? आंसर क्या होगा? मिट्टी का अध्ययन किया जाता है पेडोलॉजी के अंतर्गत। बांग्लादेश में गंगा नदी को किस नाम से जाना जाता है? आंसर होगा बांग्लादेश में गंगा नदी को पद्मा नदी के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है हमारा, एक्टिनोमीटर नामक यंत्र से क्या नापते हैं? आंसर होगा सौर विकिरण की तीव्रता को नापा जाता है एक्टिनोमीटर द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस नदी को गुजरात की जीवन रेखा कहा जाता है? नर्मदा नदी को गुजरात की जीवन रेखा कहा जाता है। किस देश को प्यासी भूमि के का देश कहते हैं? आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया को प्यासी भूमि का देश कहा जाता है। पूर्वी तथा पश्चिमी घाट पर्वतों को जोड़ने वाली पहाड़ी श्रृंखला का क्या नाम है? सही आंसर क्या होगा? नीलगिरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस पर्वतमाला को सह्याद्री के नाम से जाना जाता है? पश्चिमी घाट को। जापान का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? सही आंसर होगा होन्शू द्वीप। फिर जो होन्शू द्वीप है ना, ये जापान का सबसे बड़ा द्वीप है। और जापान की राजधानी क्या है? जापान की राजधानी है टोक्यो। और फिर ये जो टोक्यो है ना, ये होन्शू द्वीप पर ही स्थित है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है हमारा, हैली नामक धूमकेतु का परिक्रमण काल कितना है अथवा यह कितने वर्ष के अंतराल पर दिखाई देता है? आंसर होगा छिहत्तर वर्ष। भारत का मानक समय किस स्थान से लिया गया है? आंसर होगा भारत का मानक समय नैनी से लिया गया है, इलाहाबाद के निकट है ये। अगला क्वेश्चन, खासी और गारो जनजातियां मुख्यतः कहाँ पाई जाती हैं? मेघालय में। और फ्रेंड्स ये जो गारो और खासी है ना, ये पहाड़ी भी है, तो पूछा जाएगा कि गारो और खासी पहाड़ियाँ कहाँ पाई जाती है, तो आपका आंसर मेघालय ही होगा। प्रकृति का सुरक्षा वॉल्व किसे कहा जाता है? आंसर होगा ज्वालामुखी को प्रकृति का सुरक्षा वॉल्व कहा जाता है। पृथ्वी को गोल बताने वाला प्रथम विद्वान कौन था? अरस्तु जो है ये पृथ्वी को गोल बताने वाला प्रथम विद्वान था। नेक्स्ट क्वेश्चन, विक्टोरिया जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? विक्टोरिया जलप्रपात जो है फ्रेंड्स ये जम्बेजी नदी पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा राज्य भारत का मसाला उद्यान कहा जाता है? तो सही आंसर होगा जो भारत का केरल राज्य है ना, इसे भारत का मसाला उद्यान के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पृथ्वी की उत्पत्ति के संदर्भ में नवीनतम सिद्धांत क्या है? सही आंसर होगा बिग बैंग सिद्धांत, या बोल सकते हो महाविस्फोटक सिद्धांत जो है ये पृथ्वी की उत्पत्ति के संदर्भ में नवीनतम सिद्धांत का नाम है। जायकवाड़ी परियोजना किस नदी पर स्थित है? आंसर होगा जायकवाड़ी परियोजना जो है गोदावरी नदी पर स्थित है। काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। दामोदर नदी किस नदी में गिरती है? सही आंसर होगा दामोदर नदी जो है हुगली नदी में गिरती है। पृथ्वी के ऊपरी भाग को क्या कहा जाता है? आंसर है ऊपरी भाग को क्रस्ट बोलते हैं या बोल सकते हो भूपर्पटी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ग्रीनविच किस देश में स्थित है? सही आंसर होगा यूनाइटेड किंगडम में स्थित है ग्रीनविच। भारत का केंद्रीय आलू शोध संस्थान कहाँ स्थित है? सही आंसर होगा शिमला में। हिमाचल प्रदेश के शिमला में स्थित है केंद्रीय आलू शोध संस्थान। काराकोरम उच्च मार्ग किन दो देशों को जोड़ता है? सही आंसर होगा काराकोरम उच्च मार्ग जो है फ्रेंड्स ये पाकिस्तान और चीन को जोड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, लाल मिर्च का सर्वाधिक उत्पादन भारत के किस राज्य में होता है? सही आंसर होगा लाल मिर्च का सर्वाधिक उत्पादन होता है आंध्र प्रदेश राज्य में। अगला क्वेश्चन, फ्यूजियामा किस देश का ज्वालामुखी है? आंसर होगा फ्यूजियामा जापान देश का ज्वालामुखी है। भूकंपों का अध्ययन क्या कहलाता है? सही आंसर होगा भूकंपों का अध्ययन कहलाता है सिस्मोलॉजी। विश्व का सबसे पुराना अवशिष्ट पर्वत कौन सा है? सही आंसर होगा विश्व का सबसे पुराना अवशिष्ट पर्वत है भारत का अरावली पर्वत। हॉर्न ऑफ अफ्रीका के अंतर्गत आने वाले देश कौन से हैं? सही आंसर होगा हॉर्न ऑफ अफ्रीका के अंतर्गत आने वाले देश हैं सोमालिया, इथोपिया, इरिटेरिया और जीबुतो जिबूती। नेक्स्ट है, संसार का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है एशिया और एशिया में ही भारत स्थित है। पामीर के पठार को किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? आंसर होगा संसार की छत के नाम से जाना जाता है पामीर के पठार को। अगला क्वेश्चन, सरदार सरोवर परियोजना किस राज्य में स्थित है? सही आंसर क्या होगा? गुजरात राज्य में स्थित है सरदार सरोवर परियोजना। पेरिस किस नदी के तट पर बसा हुआ है? पेरिस जो है सी नदी के तट पर बसा हुआ है। और आपको पता होना चाहिए कि जो पेरिस है ना फ्रांस देश की राजधानी है और ये किस नदी के तट पर है? सी नदी के तट पर। किस महासागर में द्वीपों की संख्या सर्वाधिक है? सही आंसर होगा प्रशांत महासागर। प्रशांत महासागर में द्वीपों की संख्या सर्वाधिक है। विश्व की सर्वाधिक विश्वासघाती नदी किसको माना जाता है? चीन की जो हवांग हो नदी है, कहाँ पर है? चीन देश में है हवांग हो नदी, इसे विश्वघाती नदी के नाम से जाना जाता है।
अगला क्वेश्चन, एंजिल जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? सही आंसर क्या होगा? एंजिल जलप्रपात जो है वेनेजुएला देश में कैरोनी नदी पर स्थित है। याद रखना है आप सभी को, आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, बताओ कि एंजल जलप्रपात किस देश में है? वेनेजुएला। किस नदी पर है? कैरोनी नदी पर। यूरोप का भारत किसे कहा जाता है? यूरोप का भारत कहा जाता है इटली देश को। उत्तर अमेरिका का सबसे बड़ा क्षेत्र, बड़ा देश क्षेत्रफल में कौन सा है? सही आंसर होगा कनाडा देश। कनाडा देश जो है फ्रेंड्स, ये उत्तर अमेरिका का सबसे बड़ा देश है जो कि क्षेत्रफल में सबसे बड़ा है। विश्व का प्रसिद्ध कागज उद्योग केंद्र कौन सा है? आंसर होगा कनाडा का जो मॉन्ट्रियल है ना फ्रेंड्स, ये विश्व का प्रसिद्ध कागज उद्योग केंद्र है। सलाल परियोजना जम्मू कश्मीर राज्य की जल विद्युत परियोजना है, यह किस नदी पर बनी हुई है? तो आपका आंसर क्या होगा? चिनाब नदी पर। सलाल परियोजना सबसे पहले आपको बताना चाहिए जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश में है, ठीक है, जो कि यूनियन टेरिटरी है जम्मू कश्मीर, ठीक है, और किस नदी पर है? चिनाब नदी पर। कोको का प्रमुख उत्पादक देश कौन सा है? आइवरी कोस्ट एवं घाना जो है कोको का प्रमुख उत्पादक देश है। अगला क्वेश्चन, उत्तर कोरिया तथा दक्षिण कोरिया के बीच की सीमा रेखा को क्या कहते हैं? आंसर होगा अड़तीसवीं समानांतर रेखा। उत्तर कोरिया तथा दक्षिण कोरिया के बीच की जो सीमा रेखा होता है ना, इसे कहते हैं हम अड़तीसवीं समानांतर रेखा। वायुमंडलीय आर्द्रता मापने के लिए जो यंत्र प्रयोग में लाते हैं उसका नाम क्या है? हाइग्रोमीटर नाम है। भारत और श्रीलंका के बीच विभाजित समुद्री क्षेत्र क्या कहलाता है? आंसर होगा मन्नार की खाड़ी और पाक जलडमरू मध्य जो है ये भारत और श्रीलंका के बीच विभाजित समुद्री क्षेत्र का नाम है। इसको भी आप डबल स्टार मार्क कर लीजिए। फ्रेंड जितने भी क्वेश्चन है ना, देखो आज की वीडियो में तो 500 क्वेश्चन करवा रहा हूँ, लेकिन geography की अगर आप ये 5000 क्वेश्चन की जो मेरी पीडीएफ पढ़ लेते हो ना, जो ई बुक है मेरी, उसमें से एक भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में नहीं मिलेगा। मतलब जितने भी क्वेश्चन बनते हैं ना फ्रेंड, छोटे से छोटा एग्जाम में भी आया हुआ है, वो मैंने अपनी ई बुक में डाल दिया है। वेबसाइट पर आपको मिल जाएगा, वेबसाइट आपको बता चुका हूँ, आपके सामने जो स्लाइड पर आ रहा है address W W W dot Ravi books P D F dot com, Google पर जाके आप सर्च करिए। दक्षिण अमेरिका का सबसे बड़ा देश कौन सा है? दक्षिण अमेरिका का सबसे बड़ा देश है ब्राज़ील। एशिया और यूरोप महाद्वीप का जंक्शन किसे कहा जाता है? सही आंसर होगा मिस्र देश को, क्योंकि मिस्र जो है ना फ्रेंड्स, ये एशिया में भी है और यूरोप महाद्वीप में भी है, इसलिए इसे एशिया और यूरोप महाद्वीप का जंक्शन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्रगतिशील तरंग सिद्धांत या बोल सकते हो प्रोग्रेसिव वेव थ्योरी एक सिद्धांत है। सही आंसर होगा ज्वार भाटा की उत्पत्ति से संबंधित है प्रगतिशील तरंग सिद्धांत। 2011 की जनगणना के अनुसार किस प्रदेश में अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या का प्रतिशत सबसे अधिक है? आंसर क्या होगा? मिजोरम।
बुध और शुक्र के कितने उपग्रह हैं? आंसर होगा बुध और शुक्र का कोई भी उपग्रह नहीं है, ठीक है। और हमारी पृथ्वी का सिर्फ एक है प्राकृतिक उपग्रह जिसका नाम है चंद्रमा यानी कि मून। विश्व में कहवा की मंडी किसे कहते हैं? आंसर होगा कहवा की मंडी को कहा जा कहा जाता है किसको? साओ पोलो को। दक्षिण अमेरिका का उष्ण मरुस्थल कौन सा है? आंसर होगा पेंटागोनिया। पेंटागोनिया जो है दक्षिण अमेरिका का उष्ण मरुस्थल है। विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? सही आंसर होगा नील नदी जो है ये विश्व की सबसे लंबी नदी है, छः हज़ार छः सौ पचास किलोमीटर इसकी लंबाई है। और सबसे अगर बड़ी नदी पूछा जाए, ये तो लंबी नदी की बात हो रही है, सबसे बड़ी नदी मतलब जिसमें सबसे ज़्यादा जल है वो है अमेजन नदी। अगला क्वेश्चन, एग्जाम का फेवरेट क्वेश्चन है ये, कौन सी नदी मकर रेखा को दो बार काटती है? सही आंसर होगा लिम्पोपो नदी जो है ये मकर रेखा को दो बार काटती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दक्षिण दक्षिणी अफ्रीका के किस नगर को हीरो का नगर कहा जाता है? आंसर होगा किम्बरले। किम्बरले को हीरो का नगर कहा जाता है। कहाँ का नगर है ये? दक्षिण अफ्रीका देश का। महाराष्ट्र का नासिक शहर किस नदी के तट पर स्थित है? आंसर होगा गोदावरी नदी के तट पर स्थित है महाराष्ट्र का नासिक शहर। अगला क्वेश्चन, किस जलधारा को क्रिसमस के बच्चे की धारा कहा जाता है? आंसर होगा एल नीनो जलधारा। एल नीनो जलधारा जो है फ्रेंड इसे क्रिसमस के बच्चे की धारा के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, वेनेजुएला के घास के मैदान क्या कहलाते हैं? आंसर होगा वेनेजुएला के जो घास के मैदान है फ्रेंड्स ये लानोस कहलाते हैं। अगला क्वेश्चन, किस नदी को तेल नदी कहा जाता है? आंसर होगा नाइजर नदी को फ्रेंड्स तेल नदी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस नदी को चीन का शोक कहा जाता है? आंसर होगा हवांग हो नदी को फ्रेंड्स चीन का शोक कहा जाता है, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सुएज नहर के उत्तरी प्रवेश द्वार पर कौन सा बंदरगाह है? मोस्ट इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिए एग्जाम के लिए। सही आंसर क्या होगा? पोर्ट सईद। पोर्ट सईद जो है फ्रेंड्स ये सुएज नहर के उत्तरी प्रवेश द्वार पर स्थित बंदरगाह का नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कील नहर किन सागरों के बीच स्थित है? आंसर होगा उत्तरी सागर और बाल्टिक सागर। ओजोन परत को नष्ट करने वाली गैस कौन सी है? आंसर होगा क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जिसे कि हम शॉर्ट में सीएफसी भी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अरब रेगिस्तान में बहने वाली गर्म एवं शुष्क हवा को क्या कहते हैं? आंसर होगा सीमूमू सीमूम। सीमूम जो है फ्रेंड्स ये अरब रेगिस्तान में बहने वाली गर्म एवं शुष्क हवा को कहा जाता है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। किस ग्रह का आकार पृथ्वी के आकार के लगभग बराबर है? आंसर होगा शुक्र, जिसे कि हम बोलते हैं वीनस।
कालाहारी मरुस्थल कहाँ स्थित है? आंसर होगा बोत्सवाना में स्थित है कालाहारी मरुस्थल। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत में किस स्थान पर कॉफ़ी तथा चाय दोनों की खेती की जाती है? आंसर होगा नीलगिरी की पहाड़ियों में। नीलगिरी की पहाड़ियों में फ्रेंड्स कॉफ़ी तथा चाय दोनों की खेती की जाती है। विश्व के सात अबूजों में सम्मिलित चिचेन इट्जा कहाँ स्थित है? सही आंसर होगा मैक्सिको में स्थित है विश्व के सात अजूबों में सम्मिलित चिचेन इट्जा। केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान या बोल सकते हो केंद्रीय धान अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? कटक में। विश्व वन दिवस किस दिन मनाया जाता है? 21 मार्च को फ्रेंड्स विश्व वन दिवस मनाया जाता है। विश्व का सबसे शुष्क स्थल कौन सा है? आटाकामा कहाँ पर है? चिली में। ये विश्व का सबसे शुष्क स्थल है। अगला क्वेश्चन, कौन सा सागर ईरान की उत्तरी सीमा को स्पर्श करता है? सही आंसर होगा कैस्पियन सागर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ओंकारेश्वर परियोजना किस नदी से संबंधित है? आंसर होगा नर्मदा नदी से संबंधित है ओंकारेश्वर परियोजना। ओबरा थर्मल पावर प्लांट किस राज्य में स्थित है? उत्तर प्रदेश में स्थित है Obra thermal power plant. Neel नदी का उद्गम स्थल क्या है? आंसर होगा विक्टोरिया झील जो है फ्रेंड्स ये नील नदी का उद्गम स्थल है। ट्रांसजेनिक फसलों का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? आंसर होगा ट्रांसजेनिक फसलों का सबसे बड़ा उत्पादक देश है अमेरिका। कौन सी नदी बंगाल का शोक कहलाती है? आंसर होगा दामोदर नदी जो है फ्रेंड्स ये बंगाल का शोक कहलाती है। जीरो डिग्री अक्षांश तथा जीरो डिग्री देशांतर की भौगोलिक स्थिति कहाँ है? आंसर क्या होगा? दक्षिणी अटलांटिक महासागर में जीरो डिग्री अक्षांश या बोल सकते हो जीरो डिग्री लैटिट्यूड तथा जीरो डिग्री देशांतर या बोल सकते हो जीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड की भौगोलिक स्थिति है। कहाँ पर? दक्षिणी अटलांटिक महासागर में। नेक्स्ट है हमारा तीस्ता जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? सिक्किम राज्य में स्थित है तीस्ता जल विद्युत परियोजना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र कहाँ स्थित है? आंसर होगा सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र स्थित है श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश में। इसरो फ्रेंड जितने भी रॉकेट्स को जो स्पेस में भेजता है ना वो श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश से ही भेजता है। विश्व का सबसे बड़ा सक्रिय ज्वालामुखी जिसका नाम है मोना लोआ कहाँ स्थित है? आंसर होगा हवाई द्वीप में स्थित है। कोटेश्वर बांध का निर्माण किस नदी पर किया जा रहा है? कोटेश्वर बांध का निर्माण भागीरथी नदी पर किया जा रहा है। भारत की प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला कौन सी है? भारत की प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला है अरावली पर्वत श्रृंखला। ये विश्व की भी सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला है। नाम क्या है? भारत की अरावली पर्वत श्रृंखला। टुंड्रा प्रदेश के एस्किमो प्रजातियों द्वारा बर्फ से बनाए गए अर्ध गोलाकार आवास को क्या कहते हैं? इग्लू कहा जाता है।
नेक्स्ट है हमारा, गोबी मरुस्थल किस देश में है? आंसर होगा गोबी मरुस्थल मंगोलिया वह चीन देश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान स्थित है भारत के उत्तराखंड राज्य में। नेक्स्ट है हमारा, सबसे ज़्यादा बॉक्साइट का उत्पादन किस राज्य में किया जाता है? सही आंसर होगा सबसे ज़्यादा बॉक्साइट का उत्पादन होता है ओडिशा राज्य में। Next question, double star mark करना, बिग बैंग सिद्धांत किसने दिया था? जॉर्ज लेमेंतेयर ने बिग बैंग सिद्धांत को दिया था। भारत की कुल तटीय सीमा की लंबाई कितनी है? भारत की कुल तटीय सीमा की लंबाई है पचहत्तर सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर। वायुमंडलीय दाब किससे मापा जाता है? सही आंसर होगा बैरोमीटर से। सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? राजस्थान के अलवर में स्थित है सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान। मोतियों का शहर किस शहर को कहा जाता है? आंसर होगा हैदराबाद को मोतियों का शहर कहा जाता है। पृथ्वी की आकाशगंगा, जिसे कि हम मिल्की वे बोलते हैं, कि सबसे नज़दीक गैलेक्सी कौन सी है? आंसर होगा एंड्रोमेडा गैलेक्सी जो है ये पृथ्वी के पृथ्वी की जो आकाशगंगा है, ठीक है, यानी कि जो पृथ्वी की गैलेक्सी है ना आकाशगंगा, इसकी सबसे निकट कौन सा है? एंड्रोमेडा गैलेक्सी। काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। वर्तमान में अमेरिका का कौन सा राज्य पहले रूस के अधीन था? सही आंसर होगा अलास्का। अलास्का जो है फ्रेंड्स ये पहले रूस के अधीन था। Next question, Pachmarhi biosphere reserve. Pachmarhi biosphere reserve कहाँ पर है? मध्य प्रदेश राज्य में। इडुक्की परियोजना किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा इडुक्की परियोजना है पेरियार नदी पर और किस राज्य में है? केरल राज्य में। लाल सागर को भूमध्य सागर से कौन जोड़ता है? सुएज नहर जो है फ्रेंड्स ये लाल सागर को भूमध्य सागर से जोड़ता है। विक्टोरिया जलप्रपात किस नदी पर है? जाम्बेजी नदी पर स्थित है विक्टोरिया जलप्रपात। अरावली पर्वत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? गुरु शिखर, ठीक है, ये जो है अरावली पर्वत की सबसे ऊंची चोटी का नाम है। अभ्रक उत्पादन में प्रथम कौन सा राज्य है? आंध्र प्रदेश। भूमध्य सागर का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? सिसिली जो है ये भूमध्य सागर का सबसे बड़ा द्वीप है। स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना किससे संबंधित है? आंसर होगा राजमार्ग से। राजमार्ग से संबंधित है स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना। एशियाई सिंह कहाँ पर पाए जाते हैं? आंसर होगा एशियाई सिंह गुजरात के गिर राष्ट्रीय उद्यान में पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन, स्वतंत्रता के बाद सबसे पहली बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना किस नदी पर बनाया गया था? आंसर होगा दामोदर नदी पर। अफ्रीका महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत माउंट किलिमंजारो कहाँ स्थित है? सही आंसर है अफ्रीका महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत जो कि माउंट किलिमंजारो है, यह है तंजानिया में। नेक्स्ट है हमारा, ग्रहों की गति का नियम किसने दिया था? आंसर है केपलर वैज्ञानिक ने। केपलर वैज्ञानिक ने फ्रेंड्स तीन नियम दिए थे ग्रहों से जुड़े हुए, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। प्रशांत महासागर तथा अटलांटिक महासागर को कौन से नहर जोड़ती है? आंसर होगा प्रशांत महासागर तथा अटलांटिक महासागर को पनामा नहर जोड़ता है। और फ्रेंड्स विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? वो है प्रशांत महासागर। स्पेन व मोरक्को को अलग करने वाली जल संधि कौन सी है? आंसर होगा जिब्राल्टर जल संधि जो है ये स्पेन व मोरक्को को आपस में अलग करती है। कौन सा ग्रह घर, कौन सा ग्रह घड़ी की दिशा में घूर्णन करता है, मतलब क्लॉकवाइज घूमता है? तो फ्रेंड दो ग्रह हैं, शुक्र और अरुण, ठीक है। शुक्र और अरुण जो है फ्रेंड्स यही दो ग्रह दो ग्रह हैं हमारे सौर मंडल में जो कि घड़ी की दिशा में घूमते हैं। पृथ्वी सूर्य से सबसे ज़्यादा दूर कब होता है? सही आंसर है पृथ्वी सबसे ज़्यादा दूर होता है चार जुलाई को, और इस स्थिति को हम कहते हैं अपसौर, ये भी आपने ध्यान रखना है। बांदीपुर प्रोजेक्ट टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? कर्नाटक में। हवाई द्वीप की खोज किसने की थी? जेम्स कुक ने हवाई द्वीप की खोज करी थी। अगला क्वेश्चन, भोटिया जनजाति किस राज्य से संबंधित है? आंसर क्या होगा? भोटिया जनजाति जो है फ्रेंड्स ये उत्तराखंड राज्य से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गोवा में कौन सा वन्यजीव अभ्यारण्य है? आंसर होगा गोवा में है भगवान महावीर अभ्यारण्य। अगला क्वेश्चन है हमारा, कौन सा भारतीय सबसे पहले अंटार्कटिका पहुंचा था? आंसर होगा डॉक्टर सैयद जहूर कासिम, ठीक है। ये ये भारतीय थे जो सबसे पहले अंटार्कटिका पर पहुंचे थे, और कब पहुंचे थे? 9 जनवरी उन्नीस सौ बयासी को। सुनहरा रेशा के रूप में किसे जाना जाता है? आंसर है पटसन, यानी कि जूट को सुनहरा रेशा के नाम में से जाना जाता है। भद्रा वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर है? आंसर होगा कर्नाटक में स्थित है भद्रा वन्यजीव अभ्यारण्य। मुंबई को पुणे से कौन सा दर्रा जोड़ता है? आंसर क्या होगा? मुंबई से पुणे को जोड़ता है भोरघाट दर्रा। फ्रेंड्स 500 क्वेश्चन करवाने वाला हूँ, और अब जितने भी क्वेश्चन अब तक मैं करवा चुका हूँ ना, आपको 40 मिनट की वीडियो हो चुकी है, और आपको लग रहा होगा कि जितने भी क्वेश्चन आपने पढ़े हैं सभी क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछे जा चुके हैं, ठीक है फ्रेंड्स। आपके रवि सर ने बहुत मेहनत करी है। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है ना, बस वीडियो को आपने लाइक करना है और शेयर करना है, और जो हमारा चैनल है Ravi study I Q G K, इसको अपने सभी स्टडी ग्रुप में आप शेयर करिए। किस मिट्टी को रेगुर मृदा बोला जाता है? आंसर होगा काली मिट्टी को रेगुर मिट्टी के नाम से भी जानते हैं।
भूगोल शब्द सबसे पहले किसने दिया था? आंसर होगा एराटोस्थनीज ने सबसे पहले भूगोल शब्द को दिया था। झूम खेती या बोल सकते हो स्थानांतरित कृषि भारत के किस क्षेत्र में प्रचलित है? पूर्वोत्तर भारत में। पीली नदी किसे कहते हैं? चीन के हवांगहो नदी को पीली नदी कहा जाता है। तकला तकला मकान मरुस्थल कहाँ पर स्थित है? चीन में स्थित है तकला मकान मरुस्थल। धूसर क्रांति यानी कि ग्रे रेवोल्यूशन किससे संबंधित है? आंसर होगा उर्वरक उत्पादन से। धूपगढ़ चोटी किस पर्वतमाला की चोटी है? सतपुरा पर्वतमाला की चोटी है धूपगढ़ चोटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतिम पृथ्वी शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ? जोहान्सबर्ग 2002 में अंतिम पृथ्वी शिखर सम्मेलन आयोजित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कौन सा अभ्यारण्य एक सींग वाले गेंडा के लिए जाना जाता है? आंसर होगा काजीरंगा। कहाँ पर है? असम में। पृथ्वी पर नाइट्रोजन कितने प्रतिशत है? पृथ्वी पर नाइट्रोजन है अठहत्तर प्रतिशत। अगला क्वेश्चन, भारत की सबसे लंबी सीमा किस देश से लगती है? भारत की सबसे लंबी सीमा लगती है बांग्लादेश के साथ। कितनी लंबाई है? चार हज़ार छियानवे दशमलव सात किलोमीटर। विश्व का सबसे बड़ा जलप्रपात कौन सा है? एंजिल जलप्रपात जो है ये विश्व का सबसे बड़ा जलप्रपात है। कश्मीरी हंगुल किस नेशनल पार्क में पाए जाते हैं? कश्मीरी हंगुल पाए जाते हैं दाचीग्राम नेशनल पार्क में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कराकोरम दर्रा किस शहर के पास है? आंसर होगा कारगिल वह लेह के पास। विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? नील नदी विश्व की सबसे लंबी नदी है। इंदिरा गांधी नहर को पहले का पहले नाम क्या था? राजस्थान नहर। किस सक्रिय ज्वालामुखी को भूमध्य सागर के प्रकाश स्तंभ के रूप में जाना जाता है? स्ट्राम्बोली। अंडमान व निकोबार आइलैंड की जनजाति कौन सी है? आंसर होगा जारवा जनजाति जो है फ्रेंड्स ये अंडमान निकोबार आइलैंड में पाई जाने वाली जनजाति का नाम है। भारत में सर्वाधिक कौन सी मिट्टी पाई जाती है? भारत में सर्वाधिक पाई जाती है जलोढ़ मिट्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, आयतन के अनुसार विश्व की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? आयतन के अनुसार विश्व की सबसे बड़ी नदी है अमेज़न नदी, जो कि कहाँ पर है? दक्षिण अमेरिका में। नंदा देवी राष्ट्रीय पार्क कहाँ पर स्थित है? नंदा देवी राष्ट्रीय पार्क स्थित है उत्तराखंड में। भारत में सबसे ज़्यादा बाघ किस राज्य में स्थित है? भारत में सबसे ज़्यादा बाघ पाए जाते हैं मध्य प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है हमारा, सबसे पुरानी ऑयल फील्ड कौन सी है? आंसर होगा डिगबोई। कहाँ पर है? असम में। स्थापना कब हुई थी? 1901 में। किस झील का निर्माण उल्का पिंड के गिरने से हुआ था? आंसर होगा लोनार झील। कहाँ पर है? महाराष्ट्र में।
काली मिट्टी सर्वाधिक किस राज्य में पाई जाती है? महाराष्ट्र राज्य में पाई जाती है काली मिट्टी। भारत के तमिलनाडु को श्रीलंका से अलग करने वाले जल संधि का क्या नाम है? आंसर होगा पाक जल संधि। लुढ़कती पहाड़ियों का राज्य किसे कहा जाता है? लुढ़कती पहाड़ियों का राज्य कहा जाता है मिजोरम को। भारत की मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? आंसर है भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है वुलर झील, जम्मू कश्मीर। कोलकाता बंदरगाह किस नदी पर है? कोलकाता बंदरगाह है हुगली नदी के ऊपर। 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे अधिक साक्षर राज्य कौन सा है? आंसर होगा केरल राज्य। अंडमान व निकोबार द्वीप की सर्वोच्च चोटी कौन सी है? अंडमान व निकोबार द्वीप की सर्वोच्च चोटी है सैडल पीक। 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? आंसर होगा सिक्किम। तिब्बत में ब्रह्मपुत्र नदी को किस नाम से पुकारते हैं? तिब्बत में ब्रह्मपुत्र को जाना जाता है सांगपो के नाम से। नेक्स्ट क्वेश्चन, तिस्ता व दिहांग नदी के बीच स्थित हिमालय का किस नाम से जाना जाता है? आंसर होगा असम हिमालय। वह तिथि क्या कहलाती है जिस पर ग्लोब के सभी स्थानों पर रात और दिन की अवधि बराबर होती है? सही आंसर है विषुव कहा जाता है, यानी कि इक्विनॉक्स। अगला क्वेश्चन, भारतीय रेलवे का जनक किसे कहा जाता है? लॉर्ड डलहौजी को भारतीय रेलवे का जनक कहा जाता है। नेक्स्ट है हमारा, किस जानवर को बचाने के लिए जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय पार्क की स्थापना की गई थी? आंसर होगा बंगाल टाइगर। सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर कितने समय में पहुंचता है? सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर पहुंचता है आठ मिनट उन्नीस सेकंड में। नेक्स्ट है हमारा, अक्षांश व देशांतर के बीच कोण कितना होता है? अक्षांश व देशांतर के बीच कोण होता है नब्बे डिग्री का। चीन को सिक्किम से कौन सा दर्रा जोड़ता है? चीन को सिक्किम से जोड़ता है नाथुला दर्रा। ताप्ती नदी कहाँ से निकलती है? ताप्ती नदी निकलती है धूपगढ़ माउंटेन पीक से। जलोढ़ मिट्टी की पुरानी मिट्टी को क्या कहा जाता है? जलोढ़ मिट्टी की जो पुरानी मिट्टी है फ्रेंड, इसे कहा जाता है बांगर मिट्टी। तूतीकोरन थर्मल पावर प्लांट कहाँ पर स्थित है? तूतीकोरन थर्मल पावर प्लांट स्थित है तमिलनाडु में। मुरलेन राष्ट्रीय पार्क किस राज्य में स्थित है? मुरलेन राष्ट्रीय पार्क है मिजोरम में। सिक्किम किस राज्य के साथ सीमा बनाता है? सिक्किम जो है पश्चिम बंगाल के साथ सीमा बनाता है। चिनाब नदी का उद्गम स्थल कहाँ पर है? चिनाब नदी का उद्गम स्थल है बारालाचा दर्रे के निकट। नेक्स्ट है हमारा, सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? साल्टो एंजल जलप्रपात जो है ये विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, ठीक है। और ये जो एंजल जलप्रपात है कहाँ पर है? वेनेजुएला में।
नेक्स्ट है हमारा, तुंगभद्रा तथा भीमा नदियाँ किस नदी की सहायक नदियाँ हैं? आंसर होगा कृष्णा नदी की। फ्रेंड्स, अगर आपने ना डेली करंट अफेयर पढ़ना है उसके लिए हमारा अलग से चैनल है Current Affairs बाय रवि। इस यूट्यूब चैनल को भी आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, current affairs by Ravi YouTube channel. और टेन मिनट में अगर फ्रेंड्स आपने कोई भी वीडियो देखनी है, टेन मिनट जीके शो जो हमें चलाया हुआ है वो Ravi GS research YouTube channel पे आता है, उसको भी सब्सक्राइब कर लें आप, रवि जीएस रिसर्च। अगला क्वेश्चन है, देश में मौसम मानचित्र बनाने का प्रमुख कार्यालय किस नगर में स्थित है? तो आंसर होगा पुणे में। जोजिला दर्रा किन किन को जोड़ता है? लेह और श्रीनगर को। ओबरा परियोजना किस राज्य की ताप विद्युत परियोजना है? आंसर होगा उत्तर प्रदेश। किस देश में ट्यूलिप की खेती सर्वाधिक प्रसिद्ध है? आंसर होगा ट्यूलिप की खेती जो है प्रसिद्ध है नीदरलैंड में। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? आंसर होगा क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में स्थान है सातवां। भारत का निकटतम समुद्री पड़ोसी देश कौन सा है? आंसर होगा श्रीलंका। नेक्स्ट है हमारा, भारत का सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान जिसका नाम है मौसिनराम किस राज्य में स्थित है? आंसर होगा मेघालय में। अगला क्वेश्चन, कोलबा पॉइंट कहाँ पर है? कोलबा पॉइंट है महाराष्ट्र मुंबई में। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिवालिक श्रेणी का निर्माण किस युग में हुआ है? आंसर होगा शिवालिक श्रेणी का निर्माण हुआ है सेनेजोइक युग में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस स्थान को सफ़ेद पानी के नाम से जाना जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सियाचिन को सफ़ेद पानी के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन, भारत के कितने राज्य तटरेखा से लगे हैं? भारत के नौ राज्य जो हैं फ्रेंड्स ये तटरेखा से लगे हुए हैं। तीन और बांग्लादेश से घिरा भारतीय राज्य कौन सा है? सही आंसर होगा भारत का जो त्रिपुरा राज्य है ना फ्रेंड्स, ये तीनों ओर से बांग्लादेश देश से घिरा हुआ है। किस राज्य की समुद्र तट रेखा सबसे छोटी है? गोवा की समुद्र तट रेखा सबसे सबसे छोटी है और सबसे ज़्यादा किसकी है? गुजरात राज्य की। ठीक है, ये भी आपने ध्यान रखना, सबसे ज़्यादा गुजरात राज्य की तटरेखा लंबी है, सबसे छोटी है गोवा की। और गोवा की राजधानी क्या है? Panaji. Land of rising sun, ठीक है, लैंड ऑफ राइजिंग सन या बोल सकते हो उगते सूरज का देश किसे कहा जाता है? जापान को। जापान को निप्पॉन के नाम से भी जाना जाता था। जापान की राजधानी क्या है? टोक्यो। कौन से द्वीप पे है? होन्शू द्वीप पर। भारत का सबसे ऊंचा दर्रा कौन सा है? लद्दाख में स्थित काराकोरम दर्रा जो है ना फ्रेंड्स, ये भारत का सबसे ऊंचा दर्रा है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, खैबर दर्रा कहाँ स्थित है? आंसर होगा पाकिस्तान व अफगानिस्तान के बीच स्थित है खैबर दर्रा। थालघाट और भोरघाट दर्रे किस पर्वतमाला में स्थित है? थालघाट और भोरघाट दर्रे जो है पश्चिमी घाट में स्थित है। गंगा एवं ब्रह्मपुत्र की संयुक्त जलधारा किस नाम से जानी जाती है? मेघना के नाम से।
अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी किस द्वीप में स्थित है? बैरन द्वीप में। अगला क्वेश्चन, अधिकांश मौसम संबंधित घटनाएं वायुमंडल के किस भाग में होती है? क्षोभ मंडल में। भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील कौन सी है? गोविंद सागर झील भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील है। भारत में सबसे कम वर्षा कहाँ होती है? लेह में सबसे कम वर्षा होती है भारत में। लाल मिट्टी का लाल रंग किसके कारण होता है? लौह ऑक्साइड। ये आपने ध्यान रखना है, लाल मिट्टी का जो लाल रंग होता है लौह ऑक्साइड के कारण होता है। कौन सी नदी भारत नेपाल के बीच सीमा बनाती है? आंसर होगा काली नदी जो है ये भारत और नेपाल के बीच में सीमा बनाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी नदी ओडिशा का शोक कहलाती है? ब्राह्मणी नदी जो है फ्रेंड्स, इस नदी को ना ओडिशा का शोक कहा जाता है। नेक्स्ट है हमारा, भारत में चंदन के सर्वाधिक वृक्ष किस राज्य में हैं? भारत में चंदन के सर्वाधिक वृक्ष हैं कर्नाटक में। वोल्गा नदी किस सागर में गिरती है? कैस्पियन सागर में। टोडा जनजाति किस राज्य में पाई जाती है? टोडा जनजाति पाई जाती है तमिलनाडु में। नेक्स्ट है हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लेटा हुआ ग्रह किसे कहते हैं? अरुण ग्रह, ठीक है, यानी कि यूरेनस को कहा जाता है अरुण ग्रह। अफ्रीका देश अफ्रीका देश घाना का पुराना नाम क्या था? Gold coast. दक्षिण भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? आंसर होगा कोयम्बटूर को कहा जाता है दक्षिण भारत का मैनचेस्टर। भारतमाला परियोजना किससे संबंधित है? भारतमाला परियोजना संबंधित है राष्ट्रीय राजमार्ग विकास कार्यक्रम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत का प्रमुख रासायनिक उर्वरक उत्पादक राज्य कौन सा है? सही आंसर होगा भारत का प्रमुख रासायनिक उर्वरक उत्पादक राज्य है गुजरात। पेरियार जल विद्युत परियोजना किस राज्य में है? पेरियार जल विद्युत परियोजना है केरल में। गोल्डन गेट ब्रिज संयुक्त राज्य अमेरिका के किस नगर में है? सही आंसर होगा सैन फ्रांसिस्को में स्थित है गोल्डन गेट ब्रिज, जो कि कहाँ पर है? संयुक्त राज्य अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को में। भारत के किस नगर को इलेक्ट्रॉनिक उद्योग की राजधानी कहा जाता है? बेंगलुरु में। कोचीन का जुड़वा नगर है? आंसर होगा एर्नाकुलम। सिंधु नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? सिंधु नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है सतलुज। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत में पाया जाने वाला लौह अयस्क किस प्रकार का है? सही आंसर होगा भारत में पाया जाने वाला जो लौह अयस्क है वो है हेमेटाइट। कोयले से चलने वाला देश का सबसे पुराना इंजन कौन सा है? सही आंसर है कोयले से चलने वाला देश का सबसे पुराना इंजन है फेरी क्वीन।
पार्वती जल विद्युत परियोजना किस राज्य की परियोजना है? सही आंसर क्या होगा? हिमाचल प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिंद महासागर का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? हिंद महासागर का सबसे बड़ा द्वीप है मेडागास्कर। अगला क्वेश्चन, अल अल गेजीरा रेगिस्तान किस देश में स्थित है? सही आंसर होगा सूडान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, विषुवत रेखा के तेईस एक बटे दो डिग्री उत्तर एवं तेईस एक दो बटे डिग्री दक्षिण के मध्य का भाग क्या कहलाता है? आंसर होगा उष्ण कटिबंध कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, चूना पत्थर का रूपांतरित रूप क्या है? सही आंसर होगा संगमरमर। नेक्स्ट क्वेश्चन, अभ्रक उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? आंसर होगा भारत का पहला स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पृथ्वी अपने अक्ष पर कितने डिग्री झुकी हुई है? सही आंसर होगा पृथ्वी अपने अक्ष पर तेईस एक बटे दो डिग्री झुकी हुई है। दक्षिण भारत की गंगा के नाम से कौन सी नदी जानी जाती है? सही आंसर होगा कावेरी नदी को दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है। दिहांग और लोहित नदियां किसकी सहायक नदियां हैं? सही आंसर होगा ब्रह्मपुत्र नदी की। नेक्स्ट है हमारा, सबसे प्राचीन चट्टान कौन सी है? सही आंसर होगा आग्नेय चट्टान जो होती है ये सबसे प्राचीन चट्टान कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? सही आंसर होगा भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी है कंचनजंगा। स्थानीय पवन सिराको किस देश में चलती है? सही आंसर होगा इटली देश में। किन द्वीप को प्रशांत महासागर का चौराहा उपनाम से जाना जाता है? सही आंसर होगा हवाई द्वीप को। एरेबस ज्वालामुखी कहाँ स्थित है? सही आंसर होगा अंटार्कटिका महाद्वीप में। अरावली पर्वत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? सही आंसर होगा अरावली पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है गुरु शिखर, जो कि है माउंट आबू में। नेक्स्ट है हमारा, विश्व की सबसे लंबी रिफ्ट घाटी कौन सी है? सही आंसर होगा जॉर्डन नदी की घाटी जो है ये विश्व की सबसे लंबी रिफ्ट घाटी है। नवीनतम पर्वतमाला कौन सी है? हिमालय। फ्रांस तथा जर्मनी के बीच कौन सी रेखा है? सही आंसर होगा मैगिनॉट रेखा जो है ये फ्रांस तथा जर्मनी के बीच की रेखा का नाम है। बरमूडा द्वीप किस महासागर में स्थित है? सही आंसर होगा उत्तरी अटलांटिक महासागर में बरमूडा द्वीप स्थित है। यह क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। महासागरों में तरंगों की उत्पत्ति का कारण क्या है? सही आंसर होगा महासागरों में तरंगों की उत्पत्ति का कारण है पवन। निक्स ओलंपिका नामक पर्वत किस ग्रह पर स्थित है? सही आंसर होगा मंगल ग्रह पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेफा किस राज्य का पुराना नाम है? सही आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश का पुराना नाम है नेफा। इराक का पुराना नाम क्या है? सही आंसर होगा मेसोपोटामिया जो है इराक का पुराना नाम है। विश्व का सबसे अधिक टिन उत्पादक देश कौन सा है? सही आंसर होगा चीन देश जो है ये विश्व का सबसे अधिक टिन उत्पादक देश है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, स्थल स्थल मंडल के कुल क्षेत्रफल के कितने प्रतिशत भाग पर मैदान है? सही आंसर होगा इकतालीस प्रतिशत। अगला क्वेश्चन, एशिया में विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सी है? सही आंसर होगा कैस्पियन सागर। जापान की राजधानी टोक्यो किस द्वीप पर स्थित है? जापान की राजधानी टोक्यो है होन्शू द्वीप पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, उपसौरिक एवं अपसौरिक को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा जो सूर्य के केंद्र से गुजरती है क्या कहलाती है? सही आंसर होगा एप्साइड रेखा। इटली की गंगा किस नदी को कहा जाता है? इटली की गंगा कहा जाता है पो नदी को। अगला क्वेश्चन, उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका के बीच कौन सा स्थल डमरू मध्य है? सही आंसर होगा पनामा। एशिया में अधिकतम गहराई किसकी है? सही आंसर होगा मृत सागर की। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यूरोप महाद्वीप का सबसे बड़ा नगर कौन सा है? सही आंसर होगा लंदन जो है ये यूरोप महाद्वीप का सबसे बड़ा नगर है। उत्तरांचल का प्रसिद्ध हिंदू तीर्थ मंदिर बद्रीनाथ किस नदी के किनारे स्थित है? सही आंसर होगा अलकनंदा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, विश्व का अन्न भंडार या बोल सकते हो रोटी की डलिया कौन कहलाता है? आंसर होगा यूक्रेन। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर अमेरिका के शीतोष्ण घास के मैदान क्या कहलाते हैं? आंसर होगा प्रेयरी। विश्व का सबसे ऊंचा झरना कौन सा है? एंजल झरना। कौन सा पर्वत महाद्वीपीय जल विभाजक के रूप में जाना जाता है? सही आंसर होगा रॉकीज। राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थान कहाँ पर स्थित है? गोवा में। दक्षिणी अफ्रीका के किस नगर को स्वर्ण नगर कहा जाता है? सही आंसर होगा जोहान्सबर्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दक्षिण अमेरिका का कहवा निर्यात करने वाला प्रमुख पतन कौन सा है? आंसर होगा सैंटोस। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्टेनली जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा स्टेनली जलप्रपात है कांगो नदी पर स्थित। प्रशांत महासागर की आकृति किस प्रकार की है? सही आंसर होगा त्रिभुजाकार। अफ्रीका के पूर्वी भाग को क्या कहा जाता है? सही आंसर होगा हॉर्न ऑफ अफ्रीका कहा जाता है अफ्रीका के पूर्वी भाग को। वनों का देश किसे कहा जाता है? कांगो को। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, धौलाधार तथा पीर पंजाल पर्वत श्रेणियों के मध्य कौन सी घाटी स्थित है? सही आंसर होगा कुल्लू घाटी। नेक्स्ट है हमारा, गंगा को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? आंसर होगा गंगा को बांग्लादेश में पद्मा के नाम से जाना जाता है। कार्डोमम हिल कहाँ स्थित है? इलायची की पहाड़ियाँ भी बोलते हैं इसको। सही आंसर है केरल राज्य में। विश्व की सबसे चौड़ी नदी कौन सी है? आंसर होगा अमेज़न नदी जो है ये विश्व की सबसे चौड़ी नदी है। गोविंद बल्लभ पंत सागर किस बांध का जलाशय है? सही आंसर होगा रिहंद।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अंगुलनुमा झीलों के लिए कौन सा देश प्रसिद्ध है? सही आंसर होगा संयुक्त राज्य अमेरिका। वायु दाब को किससे मापा जाता है? सही आंसर होगा बैरोमीटर से मापा जाता है वायु दाब को। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, तुलबुल परियोजना किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा तुलबुल परियोजना झेलम नदी पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भूमध्य सागर की कुंजी किसे कहा जाता है? सही आंसर होगा जिब्राल्टर जल संधि को फ्रेंड्स भूमध्य सागर की कुंजी कहा जाता है। पोंग बांध किस नदी पर बनाया गया है? आंसर होगा व्यास नदी पर बनाया गया है पोंग बांध को। विश्व के किस महाद्वीप में कोई रेगिस्तान नहीं है? सही आंसर होगा यूरोप महाद्वीप में फ्रेंड्स कोई भी रेगिस्तान स्थित नहीं है। कौन सा देश प्यासी भूमि का देश कहलाता है? आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया देश जो है फ्रेंड्स ये प्यासी भूमि का देश कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूरोप महाद्वीप की सबसे लंबी नदी कौन सी है? वोल्गा नदी जो है फ्रेंड्स ये यूरोप महाद्वीप की सबसे लंबी नदी है। तुर्की का कौन सा नगर पश्चिम का द्वार कहलाता है? आंसर होगा इस्तानबुल। विश्व का सबसे ऊंचा एंजिल जलप्रपात किस देश में है? सही आंसर होगा वेनेजुएला में। आकाशगंगा मंदाकिनी सबसे पहले किसने देखी थी? सही आंसर होगा गैलीलियो ने। दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? ग्रीनलैंड द्वीप जो है ये दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप है। अगला क्वेश्चन, कृष्णा नदी पर बना अलमाटी बांध किस राज्य में है? सही आंसर होगा कर्नाटक में है स्थित कृष्णा नदी पर बना अलमाटी बांध। अफ्रीका में आसवान बांध किस नदी पर स्थित है? आंसर होगा नील नदी पर। देपसा दर्रा किस राज्य में स्थित है? आंसर होगा हिमाचल प्रदेश में स्थित है देपसा दर्रा। कौन सा महाद्वीप पक्षियों का महाद्वीप के नाम से जाना जाता है? दक्षिण अमेरिका। कौन सा देश विश्व का सबसे अधिक केसर उत्पादन करने वाला देश है? सही आंसर होगा ईरान। बांकापुरा मयूर अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? सही आंसर होगा कर्नाटक राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, खेती के लिए सबसे अधिक रासायनिक उर्वरक की खपत प्रति हेक्टेयर किस राज्य में होती है? आंसर होगा पंजाब में। 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है? आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश, 17 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। नीली क्रांति किससे संबंधित है? मत्स्य उत्पादन से। पृथ्वी की सबसे ऊपरी परत कौन सी है? भूपर्पटी, जिसे कि हम क्रस्ट भी कहते हैं। पूर्वी व पश्चिमी घाट आपस में कहाँ मिलते हैं? सही आंसर है नीलगिरी। विंसन मैसिफ माउंटेन किस महाद्वीप में स्थित है? अंटार्कटिका।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सूर्य के चमकते हुए भाग को क्या कहते हैं? आंसर होगा फोटोस्फीयर कहा जाता है सूर्य के चमकते हुए भाग को। सूर्य की सबसे बाहरी परत को क्या कहा जाता है? आंसर होगा कोरोना कहा जाता है सूर्य की सबसे बाहरी परत को। सुएज नहर किस देश में स्थित है? सुएज नहर मिस्र देश में स्थित है। अंडमान व निकोबार में काटो और जलाओ कृषि को क्या कहते हैं? आंसर होगा दीपा। सबसे बड़ी रेखा कौन सी है? भूमध्य रेखा जो है फ्रेंड्स ये सबसे बड़ी रेखा है जिसे कि हम इक्वेटर भी बोलते हैं और विषुवत रेखा भी बोलते हैं। भैंसा सिंगी नामक जनजाति भारत के किस राज्य में पाई जाती है? नागालैंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। रात के समय दिखाई देने वाला सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? शुक्र ग्रह जो है सबसे चमकीला ग्रह है जिसे कि हम वीनस भी बोलते हैं। कराकोरम पर्वत श्रृंखला का दूसरा नाम क्या है? कृष्णागिरी। अनाईमुद्दी किस पहाड़ी पर स्थित है? अन्नामलाई पहाड़ी पर। भारत की सर्वाधिक गहरी खान कौन सी है? कोलार की खान जो है ये भारत की सर्वाधिक गहरी खान है। सिक्किम राज्य में कौन सा दर्रा स्थित है? सिक्किम राज्य में नाथुला दर्रा और जलेपला दर्रा स्थित है। कौन सी नदी कपिल धारा जलप्रपात का निर्माण करती है? आंसर होगा नर्मदा। भारत की सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी कौन सी है? अरावली। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत का सबसे पश्चिमी बिंदु क्या है? आंसर होगा गुहार मोती जो है ये भारत का सबसे पश्चिमी बिंदु है। वेम्बनाड झील कहाँ स्थित है? आंसर होगा केरल में स्थित है वेम्बनाड झील। भारत में सबसे ज़्यादा ग्रेफाइट का भंडार किस राज्य में है? सही आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश में है भारत में सबसे ज़्यादा ग्रेफाइट का भंडार। सबसे ज़्यादा राज्य या यूनियन टेरिटरी से साझा करने वाला राज्य कौन सा है? सीमा साझा करने वाला राज्य कौन सा है? उत्तर प्रदेश। भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी किस द्वीप पर है? बैरन द्वीप पर, अंडमान निकोबार। नेक्स्ट है हमारा, वैनगंगा और पैनगंगा किसकी सहायक नदियां हैं? गोदावरी की। अगला क्वेश्चन, ककोलत जलप्रपात किस राज्य में है? आंसर होगा बिहार में। कौन सा शहर पूर्व का मोती के नाम से जाना जाता है? सिंगापुर। हिरोशिमा और नागासाकी क्रमश जापान के किन द्वीपों पर स्थित है? आंसर होगा हिरोशिमा होन्शू द्वीप पर है, नागासाकी है क्यूशू द्वीप पर। भारत की मोपला जनजाति कहाँ पाई जाती है? आंसर होगा केरल राज्य में पाई जाती है मोपला जनजाति। सितारों तथा पृथ्वी के बीच दूरी मापने की इकाई क्या है? आंसर होगा प्रकाश वर्ष यानी कि लाइट ईयर। एनीमोमीटर यंत्र से क्या नापते हैं? आंसर होगा हवा की गति को मापा जाता है एनीमोमीटर यंत्र द्वारा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, लोहा किस प्रकार की चट्टानों में पाया जाता है? आग्नेय चट्टान। बेरिंग जल डमरू मध्य किन देशों को अलग करता है? आंसर होगा अलास्का तथा रूस को। विश्व के मानचित्र के सर्वप्रथम निर्माणकर्ता कौन थे? आंसर होगा अनेक्सीमेंडर। भूमध्य रेखा के दक्षिण में तेईस एक बटे दो डिग्री अक्षांश को क्या माना जाता है? आंसर होगा मकर रेखा। मौसम को प्रभावित करने वाली अधिकतम अधिकतर घटनाएं किस मंडल में होती हैं? क्षोभ मंडल में, जिसे कि हम ट्रोपोस्फेयर भी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। झेलम नदी का उद्गम पीर पंजाल श्रेणी के किस स्थान पर होता है? आंसर होगा बेरीनाग। बाघ परियोजना कब शुरू की गई थी? 1973 ईस्वी में बाघ परियोजना को शुरू किया गया था। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? उत्तर प्रदेश में स्थित है दुधवा राष्ट्रीय उद्यान। विश्व का सबसे गहरा गर्त मैरियाना ट्रेंच कहाँ स्थित है? आंसर होगा पश्चिम प्रशांत महासागर में। जिम कॉर्बेट पार्क का पुराना नाम क्या था? हैली नेशनल पार्क जो है ये जिम कॉर्बेट पार्क का पुराना नाम था। भारत में परमाणु ऊर्जा का शुभारंभ कहाँ से हुआ? तारापुर, महाराष्ट्र से। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सियाचिन ग्लेशियर कहाँ स्थित है? लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश में। भूगोल का जनक कहाँ किसे कहा जाता है? एरिस्टोथेनिस को भूगोल का जनक कहा जाता है। ग्रहों की गति का नियम का पता किसने लगाया था? केपलर वैज्ञानिक ने। मंगल ग्रह का लाल रंग किस कारण से होता है? आयरन ऑक्साइड के कारण। चंद्रमा को किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? सही आंसर होगा जीवाश्म ग्रह के नाम से। भारत की कौन सी नदी मानसरोवर के निकट स्थित राकास झील से निकलती है? सतलुज। सूरत किस नदी के तट पर स्थित है? ताप्ती नदी के तट पर स्थित है सूरत शहर। जर्मनी और पोलैंड के बीच सीमा का क्या नाम है? आंसर होगा हिंडनबर्ग रेखा जो है ये जर्मनी और पोलैंड के बीच की सीमा रेखा का नाम है। पाकिस्तान का रचना दोआब किन दो नदियों के बीच स्थित है? चिनाब एवं रावी के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। स्थल डमरू मध्य, जिसे कि हम इस्थमस भी बोलते हैं इंग्लिश में, से क्या अभिप्राय है? आंसर है दो महासागरों को विभाजित करने वाली भूमि की जो संकरी पट्टी होती है ना, उसे स्थल डमरू मध्य यानी कि इस्थमस के नाम से जाना जाता है। श्रीनगर किस नदी के तट पर स्थित है? झेलम नदी के तट पर। मानव भूगोल का पिता किसे कहा जाता है? आंसर होगा कार्ल रिटर को मानव भूगोल का पिता कहा जाता है। किस वन को जंतुओं की दृष्टि से प्राकृतिक प्राणी उद्यान कहा जाता है? Savanna one.
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सूर्य की बाहरी सतह का तापमान कितना होता है? आंसर होगा 6000 डिग्री सेल्सियस जो है ये सूर्य की बाहरी सतह का तापमान होता है। सूर्य के चारों ओर बुध को परिक्रमण समय कितना लगता है? अठासी दिन। और पृथ्वी को कितना लगता है? तीन सौ पैंसठ दिन। सूर्य की सतह और उसकी आंतरिक स्थिति स्थिति का अध्ययन करने वाला विज्ञान क्या कहलाता है? सेलेनोलॉजी। प्लूटो प्लूटो ग्रह की मान्यता कब समाप्त की गई? 24 अक्टूबर 2006 को। सौर मंडल का दूसरा सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? शनि ग्रह जो है ये सौर मंडल का दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है। मसाई जनजाति किस देश की जनजाति है? केनिया और तंजानिया। राउरकेला स्टील प्लांट किस नदी के किनारे स्थित है? ब्राह्मणी नदी के किनारे स्थित है Rourkela steel plant. Next question है हमारा, भारत की किस नदी का जल ग्रहण सबसे जल ग्रहण क्षेत्र सबसे बड़ा है? आंसर होगा गंगा नदी का। हार्मुज जल संधि किन दो देशों को अलग करती है? ईरान और ओमान को। एल मिस्टी ज्वालामुखी किस देश में स्थित है? पेरू में। अफ्रीका को यूरोप से क्या पृथक करता है? आंसर होगा जिब्राल्टर जल संधि जो है ये अफ्रीका को यूरोप से पृथक करता है। भूकंप उत्पन्न होता है, आंसर है फोकस पे। सुल्तानपुर पक्षी अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? हरियाणा राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एशिया में विश्व का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? पामीर का पठार जो है एशिया में विश्व का सबसे ऊंचा पठार है। झीलों का देश किसे कहा जाता है? यूरोप के फिनलैंड को झीलों का देश कहा जाता है। क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे छोटा देश कौन सा है? Vatican City. Alleppey बंदरगाह भारत के किस राज्य में स्थित है? केरल राज्य में। एशिया में विश्व की सबसे गहरी झील कौन सी है? बेकाल झील। अंध महाद्वीप किसे कहा जाता है? अफ्रीका को। कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? गंगटोक, सिक्किम में। भूकंप की तीव्रता की माप किस पैमाने पर की जाती है? रिक्टर पैमाने पर। हिमालय की किस चोटी का नाम सागरमाथा है? एवरेस्ट। किस देश में यूफ्रेटस वह टिग्रिस नदियां बहती हैं? आंसर होगा इराक में। बगलिहार जल विद्युत परियोजना किस नदी पर बनाई जा रही है? चिनाब नदी पर। प्रायद्वीपों का महाद्वीप किसे कहा जाता है? यूरोप को। अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील कौन सी है? विक्टोरिया झील। रिहंद घाटी परियोजना किस राज्य की परियोजना है? उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट है हमारा दुलहस्ती दुलहस्ती पावर स्टेशन किस नदी पर स्थित है? आंसर होगा चिनाब नदी पर। फ्रेंड्स, आपको मैं भी बता रहा हूँ कि अगर आपको ना हमारी जो geography की पीडीएफ है, अगर आपको geography की पूरी प्रैक्टिस करनी है तो Ravi Sir की जो आप geography की eBOOK है वो ज़रूर बाय कर लेना। ये वेबसाइट है हमारी W W W dot Ravi books P D F dot com. और अगर आपको geography के सभी क्वेश्चंस का टेस्ट लगाना है तो मेरा मोबाइल एप्लीकेशन जरूर इंस्टॉल कर लेना, Ravi study I Q G के नाम से है, प्ले स्टोर पर अवेलेबल है। नेक्स्ट है, जापान का सबसे छोटा द्वीप कौन सा है? शिकोकू द्वीप। जमशेदपुर किस नदी के तट पर स्थित है? स्वर्णरेखा नदी पर। कौन सी नदी सबसे अधिक देशों से होकर गुजरती है? डैन्यूब नदी। अगला क्वेश्चन, बॉस्फोरस जलसंधि किन्हें जोड़ता है? काला सागर और मारमरा सागर को। उत्तरकाशी किस नदी के तट पर स्थित है? भागीरथी नदी के तट पर। वोल्टा नदी परियोजना किस देश में है? घाना में। फ्रेंड्स, ये मैंने आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट 500 क्वेश्चन करवाए geography के। हर exam के लिए फ्रेंड्स ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल थी और आपको फ्रेंड्स क्वेश्चन का लेवल देख के पता लगा होना कि सभी क्वेश्चन जो है एग्जाम ओरिएंटेड था। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आई है, वीडियो की क्वालिटी, वीडियो का कंटेंट और आपके Ravi Sir की मेहनत पसंद आई है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। दो क्वेश्चन का टेस्ट है, आंसर कॉमेंट बॉक्स में देना है। चिल्का झील जो कि भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है, किस राज्य में स्थित है? चार ऑप्शन है। उज्जैन किस नदी के तट पर स्थित है? दोनों क्वेश्चन का आंसर आपने मुझे कमेंट बॉक्स में देना है। वीडियो कैसी लगी आपने फीडबैक भी ज़रूर देना है। और इसी के साथ फ्रेंड्स जो हमारी पीडीएफ है Current Affairs की, Polity की, geography की, History की, आप बाय कर सकते हो। वेबसाइट है W W W dot Ravi books P D F dot com. ठीक है, यहाँ पे आप विजिट करिए, गूगल पे सर्च करके यहाँ पे आपको Ravi Sir की जो पीडीएफ है Current Affairs की, Polity की, geography की, History की, हर सब्जेक्ट की यहाँ पे मिल जाती है। मतलब फ्रेंड्स आपकी Ravi Sir ने बेस्ट कंटेंट रखा है अपनी पीडीएफ में। ठीक है फ्रेंड्स, इस वेबसाइट को आप नोट डाउन कर लीजिए। और अगर आपको टेस्ट लगाना है किसी भी सब्जेक्ट का, Current Affairs का, geography, Polity, History का, तो आप हमारा मोबाइल एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लीजिए। मोबाइल एप्लीकेशन का नाम है Ravi study I Q G K. ठीक है, और इसी के साथ अगर आपने करंट अफेयर पढ़ना है उसके लिए अलग से चैनल है हमारा Current Affairs बाय रवि। ठीक है, यहाँ पे आप Current Affairs पढ़ सकते हो। ठीक है, टेन मिनट जीके शो देखना है आपने, उसके लिए अलग से चैनल है रवि जीएस रिसर्च, उसे भी आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। ठीक है, कमेंट बॉक्स में आप मुझे ज़रूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी है, अगला वीडियो आपको किस टॉपिक पे चाहिए वो भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। आपके लिए मैं वीडियो ज़रूर लेकर आऊँगा फ्रेंड्स। ठीक है, चाहे कोई भी कोई भी टॉपिक है, किसी भी सब्जेक्ट का टॉपिक है, आप कॉमेंट कर दीजिए। ठीक है फ्रेंड्स, I hope आपको वीडियो बहुत पसंद आई होगी। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.